जय हिंद, welcome to Today Exam Classes. दोस्तों आज है 27 सितंबर 2021। तो आज के इस वीडियो में हम 27 सितंबर 2021 के जो भी मोस्ट इंपोर्टेंट करंट अफेयर्स के सवाल बनते हैं उन सभी सवालों को इस वीडियो में विस्तार से समझेंगे। इसलिए दोस्तों आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और 27 सितंबर 2021 के सभी मोस्ट इंपोर्टेंट करंट अफेयर्स के सवालों को जरूर याद करें। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में हमेशा की तरह एक सवाल अभ्यास के तौर पर आपसे भी पूछेंगे, जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। इसलिए इन सभी सवालों को आप पहले जरूर याद करें। तो चलिए देखते हैं आज का पहला सवाल। आज का पहला सवाल है, हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी ने टी ट्वेंटी फॉर्मेट में दस हज़ार रन पूरे किए हैं? विराट कोहली ने, रोहित शर्मा ने, शिखर धवन ने या फिर महेंद्र सिंह धोनी ने? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान विराट कोहली हैं, जिन्होंने टी ट्वेंटी फॉर्मेट में दस हज़ार रन पूरे कर लिए हैं। और दोस्तों आपको बता दें कि विराट कोहली हैं वो दस हज़ार रन बनाने वाले टी ट्वेंटी में भारत के पहले खिलाड़ी भी बन गए हैं। कौन बन गए हैं? विराट कोहली, जिन्होंने हाल ही में दस हज़ार रन पूरे किए हैं टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। और दोस्तों आपको बता दें कि भारत में पहले खिलाड़ी बन गए हैं, जबकि विश्व में ऐसा करने वाले विराट कोहली पांचवें खिलाड़ी बन गए हैं। विराट कोहली से पहले वेस्टइंडीज के क्रिस गेल ने और किरोन पोलार्ड ने, पाकिस्तान के शोएब मलिक ने और ऑस्ट्रेलिया के डेविड वार्नर ने दस हज़ार रन बनाने का रिकॉर्ड बनाए हैं। अगला दूसरा सवाल है, लॉन्च पुस्तक 400 डेज के लेखक कौन हैं? कैलाश शिवपुरम, आयुष अग्निहोत्री, विकास देवन या चेतन भगत? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, यानी लॉन्च पुस्तक 400 डेज के लेखक हैं वो चेतन भगत हैं। और दोस्तों आपको बता दें कि ये पुस्तक है जो 8 अक्टूबर 2021 को लॉन्च होगी, जिसका नाम है 400 डेज और इनको लिखा लिखी है किसने? चेतन भगत ने। उन्होंने इसके लिए कवर भी जारी कर दिया है। और दोस्तों आपको बता दें कि गर्ल्स इन रूम 105 और वन ऑरेंज मर्डर के बाद केशव सौरभ श्रृंखला की ये तीसरा उपन्यास है चेतन भगत का। कौन सा, किसका है? चेतन भगत, जिसका नाम है 400 डेज, जो 8 अक्टूबर 2021 को रिलीज करेंगी। अगला नेक्स्ट तीसरा क्वेश्चन है, निम्न में से किसके द्वारा आयुष्मान भारत डिजिटल अभियान शुभारंभ किया जाएगा? प्रधानमंत्री के द्वारा, राष्ट्रपति के द्वारा, शिक्षा मंत्री के द्वारा या फिर इनमें से कोई नहीं? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा आयुष्मान भारत डिजिटल अभियान का शुभारंभ किया जाएगा। और दोस्तों आयुष्मान डिजिटल भारत अभियान है वो अभी हाल ही में छह केंद्र शासित प्रदेशों में पायलट परियोजना के रूप में लागू हैं और अब पूरे देश में ये अभियान है वो लागू हो जाएगा।
इसलिए हाल ही में आज भारत के प्रधानमंत्री यानी 27 सितंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से भारत डिजिटल अभियान या फिर भारत आयुष्मान भारत डिजिटल अभियान का शुभारंभ करेंगे। नेक्स्ट अगला पांचवा क्वेश्चन है, पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह के इस्तीफा देने के बाद निम्न में से किसे राज्य के नए मुख्यमंत्री बनाए गए हैं? चरणजीत चन्नी को, डॉक्टर अमर सिंह को, रवनीत सिंह बिट्टू को या फिर सुखबीर सिंह बादल को? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी हाल ही में पंजाब के नए मुख्यमंत्री के रूप में चरण सिंह चन्नी को नियुक्त किया गया है, क्योंकि पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह हैं, उन्होंने अचानक इस्तीफा दे दिया था, जिसके बाद अब चरण सिंह चन्नी को नए मुख्यमंत्री के रूप में चुने गए हैं और इनको मुख्यमंत्री के रूप में शपथ है वो पंजाब के राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित ने इनको मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलाई थी। किसने दिलाई थी? बनवारी लाल पुरोहित ने, जो पंजाब राज्य के राज्यपाल हैं। और किसको अभी मुख्यमंत्री चुना गया है? चरणजीत चन्नी को। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, एशियाई विकास बैंक यानी एडीबी ने वर्ष 2021 और 22 में भारत की जीडीपी वृद्धि के लिए अपने पूर्वानुमान को घटाकर कितने प्रतिशत कर दिया गया है? 10 प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत, आठ प्रतिशत या फिर पाँच प्रतिशत? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी एशियाई विकास बैंक ने वर्ष 2021-22 में भारत की जीडीपी दर है वो 10 प्रतिशत तक कर दिया है, जबकि पहले है वो 11 प्रतिशत थी, जिसको घटाकर अब 10 प्रतिशत तक कर दी है। किसने कर दी है? एशियाई विकास बैंक ने। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के काजा में दुनिया के सबसे ऊंचे इलेक्ट्रिकल्स वाहन चार्जिंग स्टेशन का उद्घाटन किया गया है? मध्य प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में या फिर अरुणाचल प्रदेश में? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, यानी हिमाचल प्रदेश राज्य के काजा में, यानी लाहौल स्पीति जिले के काजा में दुनिया के सबसे ऊंचे इलेक्ट्रिकल्स वाहन चार्जिंग स्टेशन का उद्घाटन किया गया है। यह काजा में 500 फीट ऊंचाई के पर इस चार्जिंग स्टेशन का उद्घाटन किया गया है, जो विश्व का सबसे ऊंचा इलेक्ट्रिकल चार्जिंग स्टेशन है, जो हाल ही में कहाँ पर किया गया है? हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति जिले के काजा में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र की खाद्य एजेंसी के अनुसार किस देश में 16 मिलियन लोग भूखमरी की ओर बढ़ रहे हैं? यमन, सीरिया, ईरान, इराक। तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी संयुक्त राष्ट्र की खाद्य एजेंसी के अनुसार यमन देश में 16 मिलियन लोग हैं वो भूखमरी की ओर बढ़ रहे हैं। किस देश के? यमन देश के जो 16 मिलियन लोग हैं यानी एक करोड़ साठ लाख लोग हैं जो भूखमरी की ओर बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, ग्लोबल ट्रेंड आउटलुक के अनुसार भारत किस वर्ष तक दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा आयातक बनेगा? वर्ष 2050 तक, वर्ष 2030 तक, वर्ष 2040 तक या वर्ष 2060 तक? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी वर्ष 2050 तक ग्लोबल ट्रेंड आयातक के अनुसार भारत है वो दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा आयातक बनेगा, जबकि वर्ष 2030 तक भारत है वो चौथा आयातक बड़ा देश बनेगा, जबकि 2050 तक है वो तीसरा आयातक बड़ा देश बनेगा। जबकि अभी है वर्तमान में भारत के अलावा चीन और संयुक्त राष्ट्र देश हैं वो ग्लोबल ट्रेंड आउटलुक के अनुसार विश्व के सबसे बड़े आयातक देश हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस कब मनाया जाता है? 17 सितंबर को, इक्कीस सितंबर को, 3 सितंबर को या फिर 18 सितंबर को? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी 21 सितंबर को हर साल अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 21 सितंबर को। और अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस की इस शुरुआत है वो साल 1981 में की गई थी। कब की गई थी? साल 1981 से हर साल 21 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस मनाया जाता है। तो दोस्तों ये थे 27 सितंबर 2021 के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs के सवाल। उम्मीद करता हूँ ये सभी सवाल आपको अच्छे से याद हो गए होंगे। अगर याद हो गए तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। और दोस्तों हम मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।